दोस्तों, क्या आपने पासवर्ड जनरेटर के बारे में सुना है? ऑटोमेटिक जो जनरेट कर देता पासवर्ड। अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि Excel के अंदर रैंडमली पासवर्ड कैसे जनरेट कर सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, वहां पर आपको जो है 100-200 ईमेल आईडी आपको बनाने को दे दी गई है और उनके पासवर्ड रखने हैं, तो आपको सबके पासवर्ड अलग रखने हैं। तो आप चाहते हैं कोई कि कोई रैंडमली ऐसा पासवर्ड जनरेट हो जाए जो मैं सभी को अलॉट कर दूं और वन क्लिक में हो जाए। तो ये चीज Excel में आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है, कि Excel के अंदर आप रैंडम तरीके से पासवर्ड कैसे जनरेट कर सकते हैं। बहुत इजीली होगा। और उसके अंदर ये कंडीशन भी आपको दी गई है कि भाई उसमें नंबर भी होने चाहिए, स्मॉल लेटर भी होने चाहिए, कैपिटल लेटर भी होने चाहिए और उसमें जो सिंबल होते हैं वो भी होने चाहिए। वो सारी चीजें हम कैसे कर सकते हैं Excel के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूँ। देखिए यहाँ पर मैंने एग्जांपल के लिए ये कुछ ईमेल आईडी ले ली है और अब हम यहाँ पर इनके पासवर्ड को जनरेट करेंगे। कैसे करेंगे? सिंपल फॉर्मूला है, बहुत ईजी है। सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे equal to R A N D B E T between, tab दबा दूंगा तो रैंड बिटवीन का जो फॉर्मूला है मैंने कई वीडियो में बताया है, ये टाइप हो जाएगा। यहाँ पर बॉटम वैल्यू में हम लेंगे 49, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ 49, कॉमा लगाएंगे और टॉप वैल्यू में लेंगे हम 122, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर कर देंगे। अब ये मैंने क्यों दिया है 49 और 122 क्यों दिया है? ये इसलिए दिया है क्योंकि देखो अभी हम एक फॉर्मूला और लगाएंगे यहाँ पर, चलो मैं लगा ही देता हूं यहाँ पर सी एच ए आर, ठीक है। तो ये हमें रिटर्न में कैरेक्टर देगा, इस नंबर पे कौन सा कैरेक्टर आएगा, ठीक है। ब्रैकेट स्टार्ट कर देंगे और लास्ट में जाके ब्रैकेट क्लोज करके और एंटर कर देंगे। तो अब क्या होगा, देखो एक रैंडम कैरेक्टर लिखकर आ गया है आर, इसको मैं ड्रैग करता हूं तो देखो D M W I P P कुछ भी सिंबल, ये एक कैरेक्टर जनरेट हुआ है ऑटोमेटिकली। अब हम ये चाह रहे हैं कि भाई 6 कैरेक्टर का हमारा जो पासवर्ड है वो 6 का या 8 कैरेक्टर का होना चाहिए, तो हम इसको 8 बार कॉपी पेस्ट करेंगे। जैसे कि इसमें पूरे फॉर्मूले को यहाँ से कॉपी, कॉपी करूंगा और लास्ट में जाके एंड का सिंबल दूंगा, पेस्ट कर दूंगा, या फिर आप यहाँ पर भी देख सकते हो ऊपर फॉर्मूला चल रहा है, ठीक है। लास्ट में जाके फिर एंड का सिंबल देंगे, फिर पेस्ट कर देंगे, तो 3 कैरेक्टर हो गए। एंटर करके देख लेते हैं, तो देखो 3 कैरेक्टर अभी आ रहे हैं। फिर एंड का सिंबल देंगे लास्ट में, फिर पेस्ट कर देंगे, फिर एंड का सिंबल, फिर पेस्ट, फिर एंड का सिंबल, फिर पेस्ट। जितने भी कैरेक्टर आपको चाहिए तो उतनी बार आपको पेस्ट करना पड़ेगा। एंटर कर लेते हैं तो देखो यहाँ पर 6 कैरेक्टर जो है हमारे जनरेट हो गए। अब मैं चाहता हूं 8 कैरेक्टर, तो एंड का सिंबल फिर लास्ट में पेस्ट, फिर एंड का सिंबल और लास्ट में फिर पेस्ट। वो एक फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट करना है। अभी ये जो फॉर्मूला है ये पूरा तोड़कर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। एंटर कर लेते हैं, पहले पूरा पासवर्ड हम जनरेट कर लेते हैं। इसको मैं ड्रैग कर लेता हूँ तो अब देखो ये आठ कैरेक्टर के जो हमारे हैं पासवर्ड जनरेट हो चुका है, Random Password जनरेट हो चुका है। अब इसको मैं नीचे तक यहाँ डबल क्लिक करूंगा तो नीचे तक पहुंच जाएगा और ये हर बार चेंज होगा। देखो डबल क्लिक करूंगा मैं यहाँ पर, एंटर कर दूंगा तो ये चेंज हो गया सारा। डबल क्लिक एंटर चेंज क्यों हो रहा है? क्योंकि इसमें रैंड बिटवीन का फॉर्मूला लगा हुआ है। आप चाहें तो इसको फिक्स कर सकते हैं। इस डेटा को कॉपी करेंगे, कॉपी किया मैंने और अब मैं यहाँ पर ऊपर जाकर यहाँ पर राइट क्लिक करूंगा और पेस्ट स्पेशल में जाऊंगा और यहाँ पर करता हूँ वैल्यू और ओके। तो अब क्या होगा, ये चेंज नहीं होगा, ये वैल्यू में कन्वर्ट हो चुका है, यानी कि इसका जो फॉर्मूला है वो हट चुका है। देखो इसका फॉर्मूला हट गया, लेकिन इसका फॉर्मूला अभी भी लगा हुआ है। अब मैं आपको इसका जो ये ऐसा क्यों जनरेट कर रहा है वो मैं आपको एक्सप्लेन एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो देखो यहाँ पर हमने एक फॉर्मूला लगाया है C H A R, character का मतलब, ठीक है। तो यहाँ पर इक्वल, यहाँ पर मैं कुछ भी एक वैल्यू लिखता हूँ, यहाँ लिखता हूं मैं 65, ठीक है। अब इसके आगे मैं equal to C H A R करता हूँ, ब्रैकेट स्टार्ट करता हूँ और इस पर क्लिक करके ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करता हूँ। तो क्या आएगा यहाँ पर, यहाँ पर आएगा ए, ठीक है। अगर यहाँ 66 करता हूँ तो यहाँ पर ये बी दिखाएगा। तो इसमें जो कैरेक्टर ये फॉर्मूला होता है ये हमारा यहाँ पर दिखाता है कि इस नंबर पे कौन सा अल्फाबेट या कौन सा सिंबल आ रहा है। तो अगर आपको ए लाना होता है तो 65 से स्टार्ट करते हैं, लेकिन हमें सिंबल भी चाहिए तो हमने 49 से स्टार्ट करेंगे। तो देखो 49 से स्टार्ट करेंगे तो क्या क्या चीज आएंगी, पहले न्यूमेरिक आएगा 1 2 3 4 इस तरह से। तो अब देखो मैं इसको पूरा 49 50 इन दोनों को मैं ड्रैग करता हूँ। अभी देखो ये चेंज हो रहा है बार बार, ये थोड़ा डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, इसको मैं नई शीट में ले जाता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर लेते हैं पूरा। ये कैसे काम कर रहा है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब ये देखो इसको मैं कर लेता हूँ ड्रैग, 122 तक ड्रैग करेंगे। देखो अभी 60 ले लिया मैंने, तो 122, तो देखो यहाँ पर 122 तक ये ड्रैग हो गया है। अब मैं ऊपर जाकर इस फॉर्मूले को जो हमने एक कैरेक्टर वाला लगाया है इसको भी ड्रैग कर लेता हूँ। यहाँ डबल क्लिक करूंगा तो पूरा नीचे तक नीचे तक ड्रैग हो जाएगा। अब देखो ये बता रहा है 50 नंबर पे जो कैरेक्टर है वो 2 आता है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से सत्तावन पे यहाँ 9 आ गया, उसके बाद अट्ठावन पे डबल डॉट है, ये कॉलन बोलते हैं। इसी तरह से ये, ये देखो सीक्वेंस से पूरा चल रहा है। 64 पे है, होता है एट द रेट, 65 पे ए होता है, तो ये पूरा। अब यहाँ पर ये इसके बाद Z तक 90 खत्म हो गया, इसके बाद 91 से सिंबल स्टार्ट हो गए और फिर 97 से स्मॉल ए बी सी डी जो है स्टार्ट हो गई है। ये देखो पूरा ये, ये आप ट्राई करना, ये फाइल मैंने दे दी है नीचे डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड करके देख लेना। तो ठीक है, अब Z 122 पे जो है स्मॉल z खत्म होता है। अगर आपको और नीचे तक चाहिए तो इसको भी और भी हम ड्रैग करके देखते हैं क्या क्या चीजें आ रही हैं। तो देखो ये सिंबल आ गए, ये सिंबल आ गए। इनको जितना भी आप ड्रैग करना चाहें वो आपको मिलते रहेंगे, नई नई चीज आती रहेंगी, अलग अलग सिंबल आते रहेंगे। तो कौन सा सिंबल किस नंबर पे है, उसका नंबर ये है और उसको कन्वर्ट करने का फॉर्मूला है कैरेक्टर सी एच ए आर, ठीक है। तो हमने 122 तक लिया, हमें ये, ये वाले स्पेशल कैरेक्टर नहीं चाहिए अपने पासवर्ड में। 122 तक मैंने जेड पर इसको, इसको जो है खत्म कर दिया। आप चाहें तो आगे का भी ले सकते हैं, तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो ये मैंने आपको समझाया कि कैरेक्टर फॉर्मूले से कैसे इसको हम कन्वर्ट करेंगे। और इसके बाद मैंने दे दिया रैंड बिटवीन का फॉर्मूला। रैंड बिटवीन फॉर्मूला क्या करेगा, रैंडमली वैल्यूज दिखाता रहता है। तो मैंने यहाँ पर लिया 49 से equal to rand between, tab दबा देंगे। बॉटम वैल्यू दी है मैंने 49 और मैक्सिमम टॉप वैल्यू दे दी है 122, ब्रैकेट क्लोज एंटर। अब इसको हम C H A R formula लगाएंगे और लास्ट में जाके इसको बंद कर देंगे। तो रैंडमली देखो यहाँ पर रैंडमली 72 वैल्यू आई है। तो अगर हम इसको C H A R formula यहाँ लगा देता हूँ equal to C H A R और इस वैल्यू पर क्लिक, यहाँ क्लिक करके यहाँ कर लेते हैं, ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो अब 102 नंबर पे क्या है, एफ है। और अब मैं इसको ड्रैग कर लेता हूँ, तो ये देखो, तो यहाँ पर हमारे आ गए हैं रैंडमली नंबर और यहाँ पर आ गए हैं रैंडमली उस, उस नंबर में कौन सा कैरेक्टर आ रहा है। तो हमने क्या किया, इस चीज को यहाँ पर अप्लाई किया, ये देखो C H R between rand between इन दोनों को किया। तो इस वैल्यू से क्या हुआ, एक कैरेक्टर यहाँ पर हमारा आ गया पासवर्ड का। इसी तरह से हमने अगर हमें 8 डिजिट का पासवर्ड चाहिए तो 8 बार इसको कॉपी पेस्ट कर लिया है। अब देखिए एक चीज और हो सकती है, मान लीजिए आपको इस पासवर्ड में कोई पोजीशन पे कोई स्पेशल कैरेक्टर चाहिए। फॉर एग्जांपल मुझे थर्ड पोजीशन पे एट द रेट का सिंबल चाहिए या फिर हैश चाहिए या कुछ और लिखा हुआ ना चाहिए, तो वो हम कैसे करेंगे। ठीक है, एक, एक पोजीशन हमें फिक्स चाहिए, तो यहाँ पर हमने इसको फॉर्मूले को 8 बार कॉपी पेस्ट किया ना, तो उसमें 8 में से जो भी पोजीशन आपको चाहिए उसको डिलीट करके वो, वो जो आपको सिंबल चाहिए वो डाल देंगे। जैसे कि मुझे यहाँ पर थर्ड कैरेक्टर पे चाहिए, तो देखो यहाँ फर्स्ट वाला तो यहाँ पर एंड हो गया, एंड का सिंबल आ गया, उसके बाद सेकंड आ गया, उसके बाद ये है थर्ड वाला, यहाँ से लेकर यहाँ तक। इस फॉर्मूले को हम डिलीट कर देंगे और डबल कोट में वो लिख देंगे जो हमें चाहिए। तो डबल कोट में मैं लिख देता हूँ भाई मुझे एट द रेट चाहिए, और मैंने यहाँ डबल कोट लगा दिया। देखो यहाँ फॉर्मूला चल रहा है, ठीक है, और एंटर कर देंगे। तो अब थर्ड पोजीशन पे, अच्छा यहाँ मैंने लगा दिया, ऊपर लगाना था, चलो कोई नहीं, इसको ड्रैग कर देता हूँ ऊपर को और यहाँ डबल क्लिक कर दूंगा तो नीचे तक पहुंच जाएगा। तो देखो थर्ड पोजीशन पे जो है एट द रेट का सिंबल सभी में ऐड हो गया। इसी तरह से मान लो मुझे लास्ट में चाहिए कि भाई हैश बना हुआ जाए, तो इसके लास्ट में जाके मैं एंड का सिंबल दूंगा और डबल कोट में हैश लिख दूंगा। ये देखो, तो अब इसको भी मुझे ऊपर देना था तो <laughs> एंटर कर देते हैं, चलो कोई नहीं, इसको ऊपर को ड्रैग कर लेता हूँ और डबल क्लिक करूंगा तो नीचे तक पहुंच जाएगा। तो देखो अब सभी के लास्ट में क्या हो गया, हैश लगा हुआ आ गया। ये देखो सभी के बीच में थर्ड पोजीशन पे एट द रेट है, लास्ट के अंदर लास्ट में जो है हैश का सिंबल आ गया। तो इस तरह से आप कोई सी भी पोजीशन पे अपना मन चाहा करेक्टर डाल देंगे तो वो वहां पर शो हो जाएगा, ठीक है।
अब फाइनली इस तरह से आप कोई भी अपने पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं या कोई भी आपको कुछ इस तरह से वैल्यू कुछ भी जनरेट करनी है, कोई सॉफ्टवेयर की की बनानी है, वो इस तरह से आप बना सकते हैं रैंडमली और ये बहुत आपके काम आ सकता है। इसके अलावा जो लोग नए हैं उनको बता दो कि भाई एक मेरा Excel का कोर्स है जो कि बेसिक से एडवांस लेवल का है with M I S and dashboard report, और अगर आप ये ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपको 90 वीडियोस मिलती हैं पूरी विद प्रैक्टिस फाइल है और मेरी पर्सनल सपोर्ट भी इसमें रहती है। मान लीजिए मान लीजिए कोई फॉर्मूला समझ में नहीं आ रहा, कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप मुझे कॉल या व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। तो अगर आपको कोर्स के बारे में कुछ भी पूछना है तो इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट वेबसाइट का लिंक भी दिया हुआ है, मैंने डाल, नीचे डाल दिया है, वो आप जाकर चेक कर लेना और यहाँ से आप इसको जाकर जो है परचेज कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप ये ज्वाइन करते हैं तो आई होप आपको आगे से कोई Excel में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपको मेरी पर्सनल सपोर्ट भी रहेगी, तो आपको जो भी प्रॉब्लम आती है मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। ओके, वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।